नमस्ते मित्रों, हमारी जीपीएससी ने एक क्वेश्चन पूछ लिया अमेरिका के सत्ता परिवर्तन पे। हालांकि सत्ता परिवर्तन हुए हुए काफ़ी समय हो गया और जीपीएससी ने क्वेश्चन पूछे हुए भी काफ़ी समय हो गया, लेकिन हम पेपर सॉल्व करा रहे थे तो सोचा इस क्वेश्चन का आंसर हिंदी में ही दे देते हैं। गुजरात के बाहर वाले भी काफ़ी स्टूडेंट्स का मन होगा इसे जानने में। तो क्वेश्चन पूछा है यूएसए में जो सत्ता परिवर्तन हुआ है उसकी भारत के ऊपर क्या असर होगी। आ, मतलब काफ़ी सारे लोग एंटिसिपेट कर रहे थे कि डोनाल्ड Trump ही दोबारा जीत जाएंगे और यूएस के इतिहास में बहुत रेयरली हुआ है कि किसी प्रेसिडेंट को सेकंड टर्म ना मिली हो। आ, लोग चाह भी रहे थे, कुछ अटकलें भी चल रही थी कि अगर डोनाल्ड Trump जीतेंगे तो भारत के लिए ज़्यादा अच्छा होगा और जोसेफ Biden अगर जीत गए तो ज़्यादा अच्छा नहीं होगा भारत के लिए। तो सबसे पहली बात, ये सर्वथा मिथ है। भारत आज उस पोजीशन पे पहुंच चुका है कि भारत अमेरिका का राष्ट्रपति कोई भी हो, भारत और अमेरिका के रिश्ते अच्छे ही रहेंगे। आ, कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं। एक, Trump को माना जा रहा है कि भारत के लिए ज़्यादा फेवरेबल था, मोदी जी का अच्छा अच्छे मित्र बन गए थे, बट मोदी जी की आदत है वो दोस्त बनाने में माहिर हैं। जैसे कि बराक ओबामा को वो बैरक बुलाते थे, फर्स्ट नेम से बुलाते थे। तो वेस्टर्न कल्चर में फर्स्ट नेम से आप क्लोज फ्रेंड्स को ही बुलाते हैं, वरना संबोधन होता है mister president, mister prime minister, ये वाले संबोधन होते हैं, या फिर मिस्टर मोदी, मिस्टर ओबामा। तो फर्स्ट नेम से आप क्लोज फ्रेंड्स को ही बुलाते हैं। डोनाल्ड Trump के साथ भी मोदी मोदी जी ने अच्छी दोस्ती कर ली थी, तो वो एक मीम चल गया था, हाथ पे पटक के मार दिया। तो भैया इतनी हिम्मत शायद भारत के किसी प्रधानमंत्री की इतने सहज कोई भी नहीं हुए कि अमेरिका के राष्ट्रपति के साथ इतने घुल मिल जाएं। तो ये एक मोदी जी की आदत है। तो Biden के साथ भी पुराना रिश्ता कोई निकाल ही लेंगे, चिंता मत कीजिए। शुरुआत तो करी दी थी कि भाई हम पहली बार मिले थे जब बराक ओबामा राष्ट्रपति थे, आप उपराष्ट्रपति थे और अब आप राष्ट्रपति हो। आ, दूसरी चीज़, Biden के एक अंकल हैं एंग्लो इंडियन, और Biden की जो Biden की कोई एक गर्मी की छुट्टी भारत में बीती थी, ये ये कनेक्शन जो Biden ने भी निकाला था। आ, उनकी वाइस प्रेसिडेंट भी इंडियन ओरिजिन की हैं, तो आ, उससे भी काफ़ी फ़र्क पड़ेगा जोसेफ Biden और भारत के रिश्तों में। प्लस जो इंडियन कम्युनिटी है काफ़ी बड़ी है यूएसए में, तीस लाख भारतीय हैं अमेरिका में, अमेरिका के पॉपुलेशन का एक परसेंट होता है लगभग। तो वो डेमोक्रेटिक पार्टी के प्रति काफ़ी क्लोज कॉन्टैक्ट्स हैं, उनके काफ़ी वार्मथ है उनकी। तो उस वजह से भी जोसेफ Biden का जीतना भारत के लिए कोई हानिकारक नहीं है। दूसरी चीज़, Biden के प्रेसिडेंट बनने के पचासी दिनों के अंदर उन्होंने पचपन भारतीयों को की पोजीशंस पे अपॉइंट किया था, जो अब तक का सर्वाधिक है। मतलब इतने ज़्यादा भारतीयों को की पोजीशंस पे किसी भी अमेरिकन राष्ट्रपति ने अपॉइंट नहीं किया था। डोनाल्ड Trump के टाइम पे भी काफ़ी ज़्यादा थे, पर हर राष्ट्रपति के साथ अमेरिका की गवर्नमेंट की की पोजीशंस पे, जो महत्वपूर्ण पदों पे भारतीयों की जो संख्या है वो बढ़ती जा रही है हर बार। ये दिखा रहा है कि भारतीयों की पहुंच वहाँ पे काफ़ी अच्छी होती जा रही है, काफ़ी अच्छे से एस्टाब्लिश होते जा रहे हैं। भारतीयों को वहाँ पे देखा जाता है कि एक तो वाइट कॉलर जॉब्स ही करेंगे, पढ़ी लिखी जॉब्स करेंगे, काफ़ी पढ़ी लिखी कम्युनिटी है, काफ़ी अमीर कम्युनिटी है। तो जिस तरह से इसराइल वाले एक लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कि जूइश लॉबी का काफ़ी ज़्यादा डोमिनेंस है अमेरिका की पॉलिटिक्स पे, आने वाले दिनों में भारतीय लॉबी का भी अच्छा खासा डोमिनेंस होगा अमेरिका की पॉलिटिक्स पे। जॉर्ज बुश के टर्म से कहा जा रहा है कि भारत और अमेरिका के संबंध काफ़ी अच्छे होने लगे। दोस्ती की शुरुआत हुई बिल क्लिंटन के अंडर, बिल क्लिंटन और वाजपेयी की दोस्ती शुरू हुई थी। उसके बाद जॉर्ज बुश के टाइम से तो काफ़ी अच्छे संबंध होने लगे। तो George Bush, Barack Obama, Donald Trump ने शुरुआत के समय में थोड़ा सा स्लो चले थे भारत के साथ दोस्ती करने में, लेकिन जोसेफ Biden शुरुआत से ही बहुत अच्छी दोस्ती दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। मतलब ये चीज़ जोसेफ Biden के दिमाग में भी कहीं ना कहीं है कि मुझे भारत के साथ अपने रिश्ते बहुत अच्छे एस्टाब्लिश करने हैं। कुछ कारण है, एक चाइना का ग्रोथ काफ़ी बढ़ चुका है, अमेरिका अपने शुरुआती सुपर पावरडम के शुरुआती सालों में, माने वर्ल्ड वॉर टू के बाद अमेरिका को काफ़ी सालों तक ये नहीं पता चला कि एशिया में दोस्ती किससे की जाए, तो वो चाइना और पाकिस्तान के बीच में उलझा रहा और भारत की हमेशा अवगणना की। तो अब अमेरिका को पता चल गया है कि भाई उन्होंने रशिया को नीचा दिखाने के लिए चाइना को बड़ा कर दिया, लेकिन चाइना रशिया से भी बड़ा दूषण साबित होगा अभी आने वाले दिनों में। तो चाइना को काउंटर करने के लिए भारत के अलावा अमेरिका के पास कोई ऑप्शन नहीं है। तो ये बात जोसेफ Biden को भी पता है। जो उन्होंने शुरुआती कुछ नखरे किए थे, कुछ उनकी तरफ से गर्मजोशी की कमी दिखी थी। एक तो वैक्सीन का जो रॉ मटेरियल हम लोगों को अमेरिका की तरफ से चाहिए था, मना कर दिया था। फिर भारतीय लॉबी कहें, अजीत डोभाल की Foreign Policy कहें या जो भी कहें, कुछ प्रेशर्स आ गए। तो फिर बाद में वहाँ पे दोनों पार्टीज़ की तरफ से प्रेशर आए थे जोसेफ Biden के ऊपर, डेमोक्रेटिक रिपब्लिकन दोनों की तरफ से, कि भाई इंडिया हमारा अच्छा फ्रेंड है, पिछले साल कोरोना के जब फर्स्ट वेव अमेरिका में उधम मचा रही थी तब भारत ने बहुत सारी दवाइयाँ भेजी थी और उन उनकी मदद की थी। तो भाई आप भी अब अब ये मदद रिटर्न करने की बारी है, कोई उपकार करने वाली बात नहीं है। Quad नाम से एक चार देशों का ग्रुप बन रहा है अभी। आशा थी कि डोनाल्ड Trump के आने के बाद जल्दी गति पकड़ेगा, लेकिन जोसेफ Biden के आने के बावजूद Quad की गति में कोई फ़र्क नहीं पड़ा। Quad है चार देशों का समूह है, अमेरिका, भारत, ऑस्ट्रेलिया और जापान। जिन चार देशों का, जो चार देश कहा जा रहा है कि चाइना के सामने लोहा लेने के लिए यही चार देश कैपेबल हैं, उस Quad की एक वर्चुअल समिट हो चुकी चारों देशों के राष्ट्राध्यक्षों की, और उस Quad में एक ही देश है जो चाइना के साथ बॉर्डर शेयर करता है, वो है भारत। तो Quad को भी भारत की उतनी आवश्यकता है जितनी भारत को Quad की आवश्यकता है। अफगानिस्तान में और म्यांमार में जो क्राइसिस अभी चल रही है तालिबान वाली, उसमें भी अमेरिका को भारत के साथ दोस्ती कंपलसरी है, क्योंकि भारत की बॉर्डर शेयर होती है दोनों देशों के साथ। प्लस अफगानिस्तान से अमेरिका विड्रॉ कर गया तो उनको डर है कि पाकिस्तान दोबारा तालिबान को प्रमोट कर देगा और चाइना उसको अपनी कॉलोनी बना लेगा। तो इन इन मामलों में भी अगर भारत शक्तिशाली है, भारत के साथ अमेरिका की दोस्ती अच्छी है, तो अफगानिस्तान में भी अमेरिका की कुछ पैठ रहेगी। और भारत का इन्वेस्टमेंट भी काफ़ी ज़्यादा है अफगानिस्तान में, करीब तीन बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट है। काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स भारत ने बनाए हुए हैं अफगानिस्तान में। उनकी पार्लियामेंट भारत ने बना के दी थी, एक बहुत बड़ा सलमा डैम, काफ़ी सारे हाईवे, स्कूल, काफ़ी सारा इन्वेस्टमेंट है भारत का वहाँ पे। उसी तरह म्यांमार में जिस तरह से डेमोक्रेसी का मर्डर हो रहा है अभी, तो वहाँ भी अमेरिका को भारत की मदद चाहिए होगी। उसी तरह डोनाल्ड Trump की भी कुछ Foreign Policy डिसीजंस भारत के लिए नुकसानदेह थे, जैसे कि ईरान के प्रति डोनाल्ड Trump का रुख काफ़ी सख्त था और भारत के ऊपर प्रेशराइज़ किया था कि ईरान के साथ अपने सारे डील्स कट कर दो। तो भारत को ईरान एकदम बगल वाला देश है और वहाँ से एकदम सस्ती कीमत में पेट्रोल मिल रहा था, लेकिन अमेरिका ने भारत को प्रेशराइज़ किया। दूसरा वेनेजुएला, ईरान और वेनेजुएला दो देशों से भारत को काफ़ी सस्ती कीमत पे पेट्रोल मिल रहा था, लेकिन डोनाल्ड Trump ने प्रेशराइज़ किया कि आप अमेरिका से पेट्रोल खरीदो। अमेरिका महंगा पेट्रोल बेच रहा था भारत को। तो वो भी जोसेफ Biden के आने के बाद उम्मीद है कि ईरान के साथ भी भारत के रिश्ते सुधर जाएंगे। प्लस एस फोर हंड्रेड मिसाइल जो हम रशिया से ख़रीदने वाले हैं, उसको लेके भी डोनाल्ड Trump ने काफ़ी सख्त रुख अपनाया था। एक लॉ पास किया था डोनाल्ड Trump गवर्नमेंट ने, CAATSA, countering America's adversaries through sanctions act. तो जिस जिस लॉ के अंतर्गत तीन देशों को अमेरिका के दुश्मन डिक्लेयर किया है डोनाल्ड Trump ने, नॉर्थ कोरिया, रशिया और ईरान। और उन्होंने कंडीशन रखी थी कि इन तीन देशों के साथ कोई भी देश अगर व्यापार करेगा तो अमेरिका उनके ऊपर सैंक्शंस लगाएगा। तो भारत रशिया के पास रशिया से एस फोर हंड्रेड मिसाइल्स खरीदने वाला है और उस उस चीज़ को लेके भी भारत अमेरिका के बीच कुछ टेंशन्स हुए थे। तो उम्मीद है कि जोसेफ Biden का रुख उतना सख्त नहीं होगा रशिया को लेके। अभी Biden और पुतिन की मुलाकात भी हुई थी, उस मुलाकात का रिजल्ट काफ़ी पॉजिटिव निकला कि दोनों के बीच अब दुश्मनी की थोड़ी कमी दिख रही है, तो उससे भी भारत को फ़ायदा होगा। अब पेरिस क्लाइमेट पैक्ट में जो डोनाल्ड Trump ने उस उस पैक्ट से विड्रॉ कर लिया था, तो जोसेफ Biden के शुरुआती डिसीजंस में से एक था कि एनवायरनमेंट का ख्याल रखना है। तो ये तो भारत क्या पूरी दुनिया के लिए अच्छा है। डोनाल्ड Trump ने तो बल्कि पूरा दोष का ठिकरा भारत पे फोड़ दिया था कि भारत और चाइना हमसे millions and millions of dollars की मदद ले रहे हैं हर साल, लेकिन क्लाइमेट क्लाइमेट चेंज के तरफ भारत और चाइना का कोई खास योगदान नहीं है। तो यहाँ भी भारत को फ़ायदा होगा जोसेफ Biden के आने से। Trump ने कुछ चीज़ों के इंपोर्ट टैरिफ्स भी बढ़ा दिए थे भारत के ऊपर और अपनी हार्ली डेविडसन बाइक का उदाहरण दे रहा था कि भाई हार्ली डेविडसन बाइक पे तुम इंपोर्ट टैरिफ लगा रहे हो, हम तुम्हारी चीज़ों पे इंपोर्ट ड्यूटी लगाएंगे। लेकिन हार्ली डेविडसन लग्जरी गुड है और भारत जो अमेरिका को एक्सपोर्ट करता है वो नेसेसिटीज़ में है। अब इन दो चीज़ों में डिफरेंशिएट नहीं कर पा रहे थे डोनाल्ड Trump, उनकी अपनी मजबूरियाँ हैं, हम समझ सकते हैं। आ, लेकिन खैर भारत को कुछ प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट दी जा रही है काफ़ी बरसों से अमेरिका की तरफ से। डेवलपिंग कंट्रीज़ को वो लोग ट्रेड के ट्रेड डील्स के अंदर प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट देते हैं। तो डोनाल्ड Trump ने खुद ही डिक्लेयर कर दिया कि भारत अब डेवलप्ड कंट्री हो चुका है, अब हम उन्हें प्रेफरेंशियल ट्रेड ट्रीटमेंट नहीं देंगे। तो यहाँ भी नुकसान हो रहा था डोनाल्ड Trump की नीतियों से भारत को। एच वन बी वीज़ा को लेकर डोनाल्ड Trump काफ़ी सख्त थे और एच वन बी वीज़ा में जो जो लोग विदेशी लोग अमेरिका में जॉब करने के लिए जाते हैं उनको दिया जाता है एच वन बी वीज़ा। तो इस एच वन बी वीज़ा के पूरे कोटा में सबसे बड़ा शेयर भारतीयों का होता है। तो अब डोनाल्ड जोसेफ Biden के आने से उसमें भी राहत मिलेगी, काफ़ी भारतीयों को वहाँ का वीज़ा मिलेगा, ये भी अच्छी बात है। जोसेफ Biden की भी ऐसी कोई ऐसा नहीं है कि पूरा स्मूथ ही रिलेशन रहा है अब तक का। अभी कुछ समय पहले उनकी एक नेवल शिप भारतीय एक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में घुस गई थी। उस शिप का नाम है यूएसएस जॉन पॉल जोन्स। और भारत ने आपत्ति भी जताई थी कि भाई तुम्हारी शिप हमारे एरिया में क्या कर रही है, और जोसेफ Biden ने कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दिया उसका, बोले ये हमारा फ्रीडम ऑफ नेविगेशन है। तो एक टेंशन छोटा सा जोसेफ Biden गवर्नमेंट के साथ भी हुआ है। सार अंत में ये है पूरी बात का कि भारत आज के समय में इतना शक्तिशाली हो चुका है कि अमेरिका में कोई भी सरकार हो वो भारत के साथ रिश्ते खराब नहीं कर सकते। दूसरी उनकी मजबूरी है चाइना, चाइना की वजह से भी वो भारत के साथ संबंध खराब नहीं कर सकते, चाहे अमेरिका में कोई भी सरकार हो। फ़र्क इतना पड़ सकता है कि कोई गवर्नमेंट भारत के लिए अच्छी होगी, कोई बहुत अच्छी होगी, उससे कम नहीं होगा। ठीक है, तो आशा करते हैं ये वाला वीडियो पसंद आया हो आपको। आ, कोई क्वेश्चन हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।